दोस्तों, टेक्नोलॉजी के बढ़ते हुए दौर ने इंसानी लाइफ को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित किया है। इनमें से ज़्यादातर प्रभाव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग ने डाला है। और जैसे कि आप सभी को पता है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए मशीनों को इस प्रकार तैयार किया जाता है कि वो इंसानी दिमाग की तरह काम कर सके, जबकि इसके अपोजिट मशीन लर्निंग एक ऐसी फील्ड है जिसमें मशीनें खुद ब खुद लर्न करती हैं। पर यहाँ मशीन लर्निंग में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरह खुद ब खुद सोचने और डिसीजन लेने की क्षमता नहीं होती। इसी दरमियान एक नई टेक्नोलॉजी को डेवलप किया गया है और जिसे हम deep learning के नाम से जानते हैं। और आज हम इस वीडियो के ज़रिए ये जानने वाले हैं कि आखिर ये deep learning क्या है और रियल में इस deep learning का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है।
हेलो गाइस, मेरा नाम है दीप और आप देख रहे हैं the technical fact of India. तो चलिए फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, अगर सिंपल भाषा में कहा जाए तो deep learning को मशीन लर्निंग का एडवांस वर्जन या फिर नेक्स्ट जनरेशन भी कह सकते हैं। दोस्तों, दरअसल ये deep learning मशीन लर्निंग की एक ऐसी ब्रांच है जो कि पूरी तरह से आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क के ऊपर काम करती है। इस आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क की एल्गोरिथम को इंसानी दिमाग की एक्टिविटीज़ को देखते हुए बनाया गया है। अगर हम मशीन लर्निंग के बारे में बात करें तो उसमें सिर्फ लिमिटेड डाटा को ही प्रोसेस किया जा सकता था और साथ ही साथ सिर्फ स्ट्रक्चर डाटा को ही पढ़ा जा सकता था। लेकिन deep learning की हेल्प से बहुत सारे डाटे को एक साथ प्रोसेस करना बहुत ही आसान हो गया, चाहे वो डाटा स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में हो और या फिर अनस्ट्रक्चर्ड फॉर्म में। deep learning के ज़रिए इस सभी डाटे को हैंडल करना आसान हो जाता है। दोस्तों, अगर हम deep learning के इस्तेमाल की बात करें तो इसका उपयोग लगभग हर तरह की फील्ड में किया जा रहा है। जैसे कि आप सभी गूगल ट्रांसलेटर का इस्तेमाल तो करते ही होंगे। गूगल ट्रांसलेटर के द्वारा आप किसी भी भाषा को ट्रांसलेट कर सकते हो, चाहे आप उसे टाइप करके करें और या फिर अपनी आवाज़ के ज़रिए करें। deep learning की ऐसी फंक्शनैलिटी ने गूगल ट्रांसलेटर को काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूव और कारगर बना दिया है।
दोस्तों, इसके बाद deep learning का इस्तेमाल आपके वर्चुअल असिस्टेंट के लिए भी किया जाता है, जैसे कि अलेक्सा, सीरी और गूगल असिस्टेंट। इन सभी में सबसे पहले यूज़र की आवाज़ को समझना और फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंगली रिजल्ट पेश करना, ये पूरा का पूरा प्रोसेस deep learning के द्वारा ही किया जाता है। दोस्तों, इसके अलावा deep learning का इस्तेमाल डिजिटल मार्केटिंग में भी किया जाता है। आज के टाइम में इंटरनेट की पकड़ पूरी दुनिया में होने के कारण हर तरह के बिजनेस को ऑनलाइन किया जा रहा है। अपने बिजनेस की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए डिजिटल मार्केटिंग में भी deep learning की एप्लीकेशंस का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा self driving car, health care industry और फ्रॉड डिटेक्शन जैसी कई अन्य फील्ड्स में भी किया जा रहा है। दोस्तों, अब शायद आपको समझ में आ गया होगा कि ये deep learning क्या होती है और इसका इस्तेमाल कहाँ-कहाँ किया जा सकता है। अगर आपका deep learning के बारे में या फिर टेक्नोलॉजी के बारे में किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं।
दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं और जल्दी मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much. Okay, bye.